तो फिर से एक बार मैं वेलकम करता हूं। तो चलिए बिना देरी किए हुए सबसे पहले यहाँ क्वेश्चन को देखते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। तो देखिए यहाँ पे क्या है, bhumandlikaran kise kehte hai, यानी स्पष्ट है उत्तर में हमको बता देना है कि ये bhumandlikaran होता क्या है। ठीक है, इस शब्द को देखिए, भू का मतलब होता है जमीन, तो भूमंडल मतलब पूरे पृथ्वी को हम क्या बोलेंगे, भूमंडल बोलेंगे। तो bhumandlikaran का मतलब भूमि को एक करना। भूमि को एक करने का तात्पर्य यहां पे यह है कि हमारे विश्व में विभिन्न प्रकार के देश हैं, तो इन देशों को एक दूसरे से जोड़ देना ही क्या है, bhumandlikaran है। अब जोड़ने का मतलब यह हुआ कि हम दो देशों के बीच एक रोड नहीं बना देंगे, रोड बना दिए तो जुड़ गया, ऐसा जुड़ना नहीं। जब एक देश दूसरे देश से व्यापार करेगा, बिजनेस करेगा, तो बिजनेस के माध्यम से, व्यापार के माध्यम से एक देश जब दूसरे देश से जुड़ जाता है तो इसी को भूमंडलीकरण बोलेंगे। यानी जब दो देशों के बीच तालमेल स्थापित हो जाए, दो देशों के बीच व्यापार प्रारंभ हो जाए, तो दोनों देश आपस में क्या होता है, जुड़ जाता है ना, इसी को bhumandlikaran बोलते हैं। तो इसके उत्तर को और बढ़िया तरीका से आप समझिए। यहाँ पे देखिए उत्तर में, विश्व के विभिन्न देशों के, यानी हमारे विश्व में विभिन्न प्रकार के देश हैं, अमेरिका है, चीन है, जापान है, इंडोनेशिया है, बहुत सारे देश हैं। तो विभिन्न देशों के अर्थव्यवस्थाओं या क्षेत्रों, क्षेत्रों मतलब एरिया को, जगह को एक दूसरे के साथ जुड़ने की प्रक्रिया को bhumandlikaran कहते हैं। यानी विश्व के विभिन्न देशों के अर्थव्यवस्था या क्षेत्रों का एक दूसरे के साथ जुड़ने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, bhumandlikaran बोलते हैं। यानी स्पष्ट है bhumandlikaran में क्या होता है, विश्व के जो विभिन्न देश जो है उसकी अर्थव्यवस्था या क्षेत्र जो है एक दूसरे के साथ क्या करता है, जुड़ता है। अब देखिए, विश्व के विभिन्न देशों के बीच व्यापार प्रारंभ होने से, इस विश्व के विभिन्न देशों के बीच व्यापार प्रारंभ होने से, बिजनेस के शुरू होने से ये देश एक दूसरे के साथ जुड़ जाता है। अब ये जो देश एक दूसरे के साथ जुड़ता है वो कैसे जुड़ता है, वो आपको यहाँ से यहाँ तक बताया गया है। एक बार और देख लीजिए कि विश्व के विभिन्न देशों के बीच व्यापार प्रारंभ होने से, जब विश्व के विभिन्न देश एक दूसरे के साथ व्यापार प्रारंभ करेगा, स्टार्ट करेगा, बिजनेस शुरू करेगा, तो शुरू होने से ये देश एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं। तो जुड़ने का रीजन भी यहाँ पे दिया गया है। अब आगे देखिए, अतः इसके अंतर्गत, मतलब bhumandlikaran के अंतर्गत विश्व के सभी क्षेत्र, यानी विश्व में जितने भी क्षेत्र हैं, विश्व में जितने भी जगह हैं, विश्व के उसमें जितने भी देश हैं, तो सभी क्षेत्र एक इकाई के रूप में आपस में जुड़ जाती है। यानी जब विश्व के विभिन्न क्षेत्र या देश आपस में जुड़ जाएंगे तो एक इकाई के रूप में काम करेंगे। इकाई के रूप में मतलब ये कि ये सारा लगेगा कि कोई एक ही देश है, एक ही क्षेत्र है, इस प्रकार कार्य करता है। क्योंकि एक देश में दूसरे देश के वस्तुएं मिलते हैं तो एक इकाई के रूप में ये आपस में जुड़ जाता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।